छह साल के लंबे इंतजार के बाद उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद के लोगों को जाम से राहत मिलने जा रही है। आपको बता दें कि मुरादाबाद के दिल्ली रोड पर बना लोको शेड पुल का बीच का हिस्सा संकरा है, जिस वजह से इस पुल पर बार बार जाम लग जाता था और इस पुल पर लोगों को जाम से जूझते हुए एक गुजरना पड़ता था, जिसके चलते सपा सरकार में इस पुल के ठीक बराबर में ही एक दूसरे पुल का निर्माण कार्य शुरू करवा दिया गया था। लेकिन किसी न किसी कारण पुल के निर्माण कार्य बार बार रुक जाता था, जिस कारण से 18 महीने में बनने वाले इस पुल के निर्माण में देरी होती चली गई। निर्माण में हो रही देरी के कारण लोको शेड पुल निर्माण संघर्ष समिति का गठन हुआ। समिति के सदस्यों ने बार बार पुल के निर्माण का पूरा काम करने की मांग उठाई और उसके बाद हनुमान चालीसा का पाठ कर पुल के निर्माण में आ रही विपत्तियों को दूर करने के लिए हनुमान चालीसा का पाठ भी किया गया। पिछले एक साल से मीडिया ने भी मुरादाबाद के लोगों की इस परेशानी को बार बार कवर करके खबर दिखाकर सरकार तक मुरादाबाद के लोगों की आवाज पहुंचाई, तब जाकर ये निर्माण कार्य पूरा हुआ है। यहाँ आपको बता दें कि मुरादाबाद के दिल्ली रोड पर लोको शेड पुल पर लगने वाले जाम को समाप्त करने के लिए समाजवादी सरकार में पुल निर्माण का कार्य शुरू करवाया गया था, लेकिन किसी न किसी कारण से 18 महीने में बनने वाले लोको शेड पुल का निर्माण कार्य सालों बाद भी पूरा नहीं हो पाया था। इस पुल पर लगने वाले जाम से परेशान होकर लोगों ने लोको शेड पुल निर्माण संघर्ष समिति का गठन किया और उसके माध्यम से सरकार तक बार बार पुल का निर्माण पूरा कराने के लिए धरना प्रदर्शन कर आवाज उठाई, लेकिन किसी न किसी कारण से पुल निर्माण में रुकावटें आती रही। इसके बाद लोको शेड पुल निर्माण संघर्ष समिति ने सात माह पहले निर्माणाधीन पुल पर जाकर हनुमान चालीसा का पाठ कर पुल निर्माण में आ रही विपत्तियों को दूर करने का प्रयास किया। अब इस पुल का निर्माण पूरा हुआ है। अब पुल पर रंगाई का काम अंतिम चरण पर है। अब यह माना जा रहा है कि 3 अक्टूबर को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अपने मुरादाबाद के प्रस्तावित दौरे के दौरान इस पुल का उद्घाटन कर मुरादाबाद की जनता को सौंप सकते हैं। मुरादाबाद से Samachar Express की रिपोर्ट।
देखिए, इससे सुंदर तो बात ही नहीं हो सकती, क्योंकि एक बहुत लंबा समय हम लोगों ने इसका इंतजार करा और हम शुक्रिया अदा करते हैं न्यूज़ 18 का भी, जिन्होंने समय समय पे हम लोगों का साथ दिया है। दुख थोड़ा सा इस बात से हुआ कि जब स्टेट गवर्नमेंट मुरादाबाद के जितने जनप्रतिनिधि थे सबने प्रयास करे, केवल रेलवे की वजह से देरी हो रही थी, लेकिन वही है कि जब चीज़ें पूरी हो जाती हैं तो पीछा जो किसी का है उसे छोड़ देना चाहिए। नई शुरुआत है, शहर को एक नई सौगात मिलने वाली है। परसों माननीय हमारे योगी माननीय मुख्यमंत्री जी इसका उद्घाटन करेंगे और हम सबके लिए बहुत एक सुंदर बात होगी, पूरे महानगर वासियों के लिए बधाई का एक दिन होगा कि जो हम शहर और जो एक पर्टिकुलर लाइन पार एरिया जिसे हम कहते हैं एक साथ जुड़ जाएगा और लाखों की आबादी जो कभी ना कभी किसी वजह से त्रस्त रही है, बच्चे भी रहे हैं स्कूल जाते हुए, एम्बुलेंस में जो सफ़र करते हुए पेशेंट जाते हैं उनकी भी कई बार ऐसी ऐसी मतलब उनके साथ भी मृत्यु या कुछ भी ऐसा हुआ है, वो सब अब दूर होगा। तो हम दुआ करते हैं, ईश्वर से प्रार्थना करते हैं, प्रभु राम से प्रार्थना करते हैं, हनुमान जी से करते हैं, जिन्होंने आज हमारे हनुमान जी की हमने जब यहाँ पे काम रुका पड़ा था, हनुमान चालीसा हम लोगों ने करी थी और वो लम्हा था, कुछ घंटे ही लगे थे कि साक्षात शायद हनुमान जी ने आके इसको चालू कराया और आज उसके सात महीने बाद ये पुल हम सबके लिए शुरुआत हो चुका है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।